और एक महत्रपुर्ण सवाल मुझा आप से पूछने की दूजार उन्नीस का जो चुनाव है उसके पहले मंत्री मंदल का विस्तार होने वाला है जैसे मुख्य मंत्री एवेंदर जी फरंड विसने जो कहा है कि अभी मूरत होने वाला है तो ये मंत्री मंदल विस्तार में क्या बदलाव आपको उचित है और एक सवाल है जो मुंबई भाजपा के अध्यक्षा आशिश शेलाव जी उनको कामिनेट बद मिलेगा या स्टेट में मंत्री बद मिलेगा क्या लगता है जो आपने सवाल किया बहुत ही सुन्दर है आशि किये जनतापारटी को BMC में और Bombay में बड़ा करने वाला अगर कोई नाम है तो वो आशिश शेलार है करकर आशी है उनकी और इस वक्त उनकी अगर हम दशा की बात करें तो दशा भी उनकी है बहुत ही उत्तम दशा लगी हुई है मंगल की महादशा लगी हुई है क्योंकि म बात पकी है कि 22-12-2018 से पहले पहले जैसे आप पूछ रही है आशिश शेलार जो है उनको कैबिनिट मंत्राले में शामिल कर लिया जाएगा नंबर वन जो उनकी कुंडली से प्रतीत होता है दूसरा देवेंदर फन्नविस जो है उनकी कुंडली का अध्यन करें तो उनकी ब अपने सीनियर्ज भारतिय जनता पारटी के सीनियर्ज की सलाह लेकर प्रामर्श लेकर उस दिन उनको नाकपुर के सम्मेलन में भी देखा गया नितिन गड़करी और गवेंदर जी जो स्टेज के उपर आरैसेस के साथ फर्मिशन में देखे गए तो वातावरन डेफिनिट खतम होने से पहले उनको मंत्री पद मिलता हुआ दिखाई देता है और साफ साफ नजर आता है कि 2 नुवंबर से लेकर 12 नुवंबर तक यह मंत्री पद का विस्तार दिख रहा है कुंदली के मुताबिक और महाराष्ट की कुंदली के मुताबिक यह विस्तार करने में उन्ह जल्दी से जल्दी मेरी सला है पर कुंडली के हिसाब से ग्रहदशा के मताबिक जो परिवर्तन योग बनते हैं कुछ लोग जाएंगे कुछ लोग आएंगे उनने आशिश शेलार डेफिनेटली नंबर वन पोजिशन पे हैं जिनको मंत्रालय मिलेगा और मिलेगा भी कैबिने वह सकता है हो सकता है हम कुई निकालने का समय मिले यहां से मुरत निकालेगे तो यह समय जो दस दिन का है इस दस दिन में यह पॉसिबिलिटी है कि देविंदर पन्नवीज जो है इसका विस्तार करते हैं